अस्सलाम वालेकुम। जी सेवन क्लास बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? जी बच्चों, हमारी थोड़ी सी रीडिंग रह गई है, वो आज हम लोग कंप्लीट करते हैं। आप लोग अपनी बुक्स ओपन करें, page number sixty nine. Noise produces several harmful effects on our physical and mental health. शोर की जो आलूदगी है वो हमारी ज़हनी और जिस्मानी सेहत पर बहुत ज़्यादा नुकसानदेह असरात पैदा करती है। It disturb sleep and leads of many nervous problems. इससे हमारी नींद में खलल पैदा होता है और बहुत से जो असाबी मसाइल हैं उनकी तरफ ये जो पोल्यूशन है वो ले जाती है। Sudden burst of sound can cause acute damage to the ear drum and many cause temporary or permanent <clears throat> deafness. Deafness कि अचानक जो आवाज़, ऊँची आवाज़ है वो हमारे पर, कानों के पर्दे को, एयर ड्रम कान के जो पर्दा है उन्हें नुकसान पहुंचाने का बायस बनती है, जिसकी वजह से परमानेंट डीफनेस के मुस्तकिल तौर पर बहरापन भी हो सकता है। डीफनेस के बहरापन हो सकता है इस शोर की आलूदगी की वजह से। In the modern age of industry and electricity, is it is almost impossible to get rid of noise pollution. In the modern age के <clears throat> इन द मॉडर्न एज सनत और जो बरकी आलात हैं वो जदीद दौर में आलूदगी से छुटकारा उनसे पाना तकरीबन नामुमकिन है। मतलब कह रहे हैं जो इंडस्ट्रीज़ हैं और सनतें हैं उनकी वजह से शोर की आलूदगी में आ, मतलब उससे छुटकारा पाना नामुमकिन है। However, there are ways, uh, there are ways and means to reduce the intensity intensity of noise moderate level. ताहम शोर की शिद्दत को काबिल बर्दाश्त हद तक लाने के लिए डिफरेंट तरीके मौजूद होने चाहिए। मतलब कि उसे शोर की आलूदगी को कम करने के लिए कह रहे हैं कि मॉडरेट लेवल के जो मुनासिब लेवल के तरीके हैं वो मौजूद होने चाहिए, जिसकी वजह से हम लोग नॉइज़ पोल्यूशन पे काबू पा सकते हैं कि जब तक ये इंडस्ट्रीज़ हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, इनका शोर है, उसके बाद ट्रांसपोर्ट है गाड़ियों वगैरह का, तब तक हम लोग शोर की आलूदगी से छुटकारा नहीं पा सकते और इसकी वजह से मुसलसल मुस्तकिल बहरापन और कान की जो कान वो इफ़ेक्टेड होते हैं और इनसे बहरापन हो जाता है। इसलिए वो कह रहे हैं कि मुनासिब लेवल के मेथड जो हैं वो होने चाहिए, जिसकी वजह से हम लोग इस आलूदगी पे से छुटकारा पा सकते हैं। जी बच्चों, आप लोग ये रीडिंग करें, हमारी रीडिंग कंप्लीट हो गई है, ये आप लोग याद करें। सात क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the cause of water pollution? कि वाटर पोल्यूशन जो है वो किस चीज़ का सबब बनती है? It is caused by many kinds of domestic and industrial waste Poured into the streams rivers and lakes के जो डोमेस्टिक वेस्ट है और इंडस्ट्रीज़ का जो नकारा गंद वगैरह है वो जो नदी नालों में बहता है, ये काज बनता है वाटर पोल्यूशन का। What is noise how is it is harmful for us शोर की आलूदगी क्या है और ये किस तरह हार्मफुल है हमारे लिए? Noise is a pollution it can disturb sleep many cause nerves nerves problem और टेम्पोरेरी और परमानेंट डीफनेस कि ये हमारी नींद में खलल पैदा करती है, जिसकी वजह से मेंटली डिस्टर्ब इंसान हो जाता है और इसकी वजह से ये कान को जो प्रॉब्लम करती है उसकी वजह से मुस्तकिल बहरापन भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन आप लोग अपने कॉपीज़ पे राइट करें और इन्हें याद करो। इस, इसके अलावा ये साथ रीडिंग।